क्या आप भी कच्चा प्याज खाते हैं? अगर नहीं तो आज से ही खाना शुरू कर दें। प्याज खाने से क्या फ़ायदे होते हैं, जानकारी के लिए वीडियो पूरा ज़रूर देखें। प्याज कच्चा हो या पका हुआ, सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है, लेकिन कच्चा प्याज खाने के ज़्यादा फ़ायदे हैं। कच्चा प्याज खाने से आप कौन-कौन सी बीमारियों से बच सकते हैं, वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। नंबर एक, कच्चा प्याज डाइजेशन में हेल्प करता है। कच्चे प्याज में फाइबर होता है, जिससे आपके पेट के अंदर चिपका हुआ खाना पूरी तरह डाइजेस्ट हो जाता है। नंबर दो, कच्चा प्याज खाने से कब्ज़ की प्रॉब्लम भी दूर होती है। जो लोग सुबह एक बार में फ्रेश नहीं हो पाते, उन लोगों को रात में खाने के साथ कच्चा प्याज का सलाद खाना चाहिए। नंबर तीन, ब्लीडिंग की प्रॉब्लम के लिए कच्चा प्याज बहुत ही फ़ायदेमंद है। कुछ लोगों को गर्मियों में गर्म हवा लू लगने से नाक से खून आता है, जिसे नकसीर फूटना भी कहते हैं। गर्मियों में खाने के साथ कच्चा प्याज ज़रूर खाएं, जिससे ना ही आपको लू लगेगी ना ही आपकी नकसीर फूटेगी। नंबर चार, अगर आपके दांतों से खून आता है तो प्याज को गर्म करके दांतों के बीच में रखने से आपको राहत मिलेगी। नंबर पाँच, कच्चा प्याज गले की खराश को भी दूर करता है। जिन लोगों का गला अक्सर ख़राब रहता है, वो लोग कच्चे प्याज का रस निकाल लें, उसमें शहद मिला लें और रोज़ दिन में दो बार पिएं। एक हफ्ते में ही आपकी गला ख़राब रहने की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। नंबर छः, कच्चा प्याज एनीमिया से भी बचाता है। कच्चा प्याज कोलेस्ट्रॉल कम करता है। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल हमेशा बढ़ा रहता है तो आपको ज़रूरत है कच्चा प्याज खाने की। कच्चे प्याज में एमिनो एसिड और मिथाइल सल्फाइड होता है, जो ख़राब कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को रखता है। नंबर सात, कच्चा प्याज आपके दिल के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। हाई ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में कच्चा प्याज बहुत ही हेल्प करता है। ये बंद खून की धमनियों को खोलने में मदद करता है, जिससे दिल की बीमारी होने का खतरा कम होता है। बहुत से लोग ये बात नहीं जानते कि प्याज न खाने वालों की तुलना में प्याज खाने वालों की सेहत ज़्यादा अच्छी रहती है। कच्चा प्याज डायबिटीज़ में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जिन लोगों को कच्चा प्याज पसंद नहीं है, वो कच्चे प्याज की चटनी बना के खा सकते हैं, जिसमें मिर्च मसाला कम हो। तो आज से ही कच्चा प्याज खाना शुरू कर दें।